दोस्तो भारत में क्रिकेट को धर्म की तरह पूजा जाता है। क्रिकेट की चर्चा हर गली, नुके, शहर, कच्चे में मिल जाएगी आपको। लेकिन क्या आपको पता है कि ऐसे भी अजीबो गरीब रिकॉर्ड क्रिकेट की दुनिया में बनाए गई हैं जिनें तोड़ना तो दूर, लोग जानते ही बहुत कब होंगे। तो चलिए आज मैं आपको उनी रिकॉर्ड के बारे में बताती हूँ। टेस्ट मैच की पहली गेल पर छक्का। गेल ने 2012 में बांगलादेश के खिलाफ सोहाद गाजी जो बांगलादेश के स्पिन गेल बाज हैं उनकी गेल पर इस उपलब्धी को हासिल किया था। नमर दो, सचिन के बैट से जड़ा शतक। 1996 में श्रिलंक और टाकिस्तां के बीच खेले गए मैच में श्राहिद अफरीदी ने 37 गेंदों में 11 चक्के और 6 चौक के जड़कर उस समय सबसे तेज सटक के जड़ने का वर्ड रिकॉर्ड बनाया था। अब तो ये रिकॉर्ड साउथ अफरिका के बल्लेबास ABD Williws के नाम है। लेकिन क्या आपको पता है कि उस मैच में अफरीदी ने सचिन तेंदुलकल का बैट इस्तमाल किया था। दरसल अफरीदी के पास उचित बैट नहीं था। इसलिए वकार यूनिस ने उनको सचिन का बैट खेन लेके लिए था। तो हो गया ना रिकॉर्ड। नमबर तीसरा। टेस्ट मैच की पहली बॉल पर आउट। टेस्ट मैच की पहली बॉल पर सबसे जड़ा बार आउट होने का रिकॉर्ड। भारत के पूरवधिगक जवल्लेबास सुनिल गवासकर के नाम है। तीन बार टेस्ट मैच की पहलीuğल पर आउट हो गए। इस रिकॉर्ड को अभी तक कोई भी तोड नहीं पाया है नमबर चार वनडे में लगातार चार बार Man of the Match क्रिकेती तिहास में सौरफ गंगली एक मात्र ऐसे खिलारी है जिन्नोंने वनडे में लगातार चार बार Man of the Match अवार्ड जीते हैं गंगली ने 1997 में टोरांटो में पाकिस्तान के खिलाफ बंडे सीरीज में लगातार चार मैन आफ दो मैच अवार्ड अपने नाप किये थे नमबर पाच एक टेस्ट मैच में 19 विकेट जानकर हैरान हो जाएगे आप इंगलेंड के गेनबाज जिम लेकर एक टेस्ट मैच में 19 विकेट लेने का कारनामा कर चुके हैं इंगलेंड के गेनबाज जिम लेकर ने अकेले ही ऑस्ट्रेलिया टीम को तहस नहस कर दिया था ये टेस्ट मैच में बना क्रिकेट का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है जिम लेकर ने इस टेस्ट मैच में पहली पारी में 9 विकेट छटके और दूसरी पारी में 10 विकेट छटके थे ऐसे में ये पाँच अजीबो गरीब रिकॉर्ड्स अभी भी टूट नहीं पाए है दोस्तों क्या आप इन रिकॉर्ड्स के बार में पहले से जानते थे कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और आपको ये जानतारी कैसे लगए ये भी बताएगा चलती हूँ नमस्कार